हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Deep_Classes में, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है kutaj nibandh की अंतर्वस्तु। हमारा आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। चलिए अब हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। kutaj nibandh में एक पहाड़ी वृक्ष कुटज का वर्णन है। इसमें द्विवेदी जी ने अपने हृदय के भावों को चित्रित किया है। kutaj nibandh के द्वारा द्विवेदी जी ने अनेक महत्वपूर्ण मुद्दे उठाए हैं। द्विवेदी जी की अगाध पंडित एवं ज्ञानी थे, किंतु उन्होंने अपने निबंधों में केवल शुष्क वर्णन नहीं किया है। उनके वर्णन ललित और उन्मुक्त भावों की प्रवाहपूर्ण भाषा में है। उन्होंने अपनी निजता की छाप अपने निबंधों में छोड़ी है। कुटज के शास्त्रीय वर्णन के साथ साथ उसे नया व्यक्तित्व प्रदान किया है। पढ़ते समय पाठक को नहीं लगता कि वह एक वृक्ष का सूक्ष्म वर्णन पढ़ रहा है, अपितु वह भाव विभोर हो जाता है। कुटज के प्रारंभ में उसके उगने के स्थान का वर्णन किया गया है। यह वृक्ष शिवालिक पर्वत पर उगता है। इस पर्वत श्रृंखला में उन्होंने शिव के रूपाकार को देखा है। हिमालय और पर्वत की वैशिष्ट्य के प्रस्तुतिकरण के लिए कालिदास का स्मरण करते हुए उन्होंने हिमालय को पृथ्वी का मानदंड कहा है। शिवालिक का वर्णन करते हुए बताया है कि कुटज इतनी विषम परिस्थितियों में भी उगता है। वह बताते हैं कि इतनी विषम परिस्थितियों में भी जीते हुए भी वह वृक्ष हंसता हुआ प्रतीत होता है। इसे बेहया या मस्त मौला कहना इसकी जिजीविषा को दिखाता है। उन्होंने कुटज के माध्यम से समाज में बेहया शोषकों पर व्यंग्य किया है। द्विवेदी जी को दुख है कि इतनी कठिन परिस्थितियों में भी सुख को जिंदा रखने वालों और फूलों से लदकर मुस्कुराने वाले वृक्ष को लोग नहीं जानते। उन्होंने कुटज के रूप और नाम की व्याख्या करते हुए प्रश्न किया है कि रूप बड़ा है या नाम। उनके अनुसार नाम सामाजिक स्वीकृति के कारण बड़ा होता है। रूप व्यक्ति सत्य है और नाम समाज सत्य है।
द्विवेदी जी भाषा के बहुत अच्छे जानकार थे। कुटज शब्द की व्युत्पत्ति में उन्होंने जितनी उपमाएँ दी हैं, वह उनके भाषा ज्ञान को दिखाता है। अनेक विचार होने के कारण कुटज के नाम एवं अर्थ के संबंध में भेद होने के कारण द्विवेदी जी खुद भी स्पष्ट नहीं हो पाए हैं। कुटज की विशेषताओं के वर्णन में वह ललित भाषा और ललित भाव से वर्णन करते हैं। कुटज अपराजय जीवनी शक्ति के कारण ही झुलसती धूप में भी फूलों से लदा रहता है। इस बहाने उन्होंने मानव स्वभाव में दुर्जन चित्त वालों की कठोरता और मूर्ख व्यक्ति की मानसिक स्थिति पर भी प्रकाश डाला है। कुटज की जीवन शक्ति के माध्यम से वह बताना चाहते हैं कि जीवनी शक्ति विषम परिस्थितियों में भी सही रास्ता मिल सकता है। यह शक्ति आनंद और प्रेरणा का कारण भी है। वह कहना चाहते हैं कि साधारण मनुष्य भी परिस्थितियों की कठोरता को भेद कर जीवन का आनंद प्राप्त कर सकता है। उन्होंने जीवन को कला और तपस्या मानकर कुटज के माध्यम से व्यक्त करने का प्रयास किया है। द्विवेदी जी अपनी भाषिक विशेषताओं के द्वारा जीवन की स्वार्थपरता का उल्लेख करते हैं। वह बुद्धि पक्ष और भाव पक्ष को साथ लेकर चलते हैं। विचार का वर्णन वह ललित भाव से करते हैं। अपनी बात को स्पष्ट करने के लिए पश्चिम के होब्स और हेल्वेशियस का उदाहरण देते हैं और संस्कृत की उक्ति का भी जिक्र करते हैं। स्वार्थ की शास्त्रगत चर्चा वह ओजपूर्ण भाषा में करते हैं। वह कहते हैं, स्वार्थ और जीने की इच्छा दोनों जीवन के दो पहलू हैं। यदि जिजीविषा ही जीवन के लिए महत्वपूर्ण है तो मानव कल्याण के लिए की जाने वाली बातें और प्रयास सब झूठ और शुद्ध स्वार्थ है। वह कहते हैं कि समष्टि के कल्याण का स्वार्थ एवं स्वार्थों और जिजीविषा से बड़ी शक्ति है। यह समष्टि कल्याण ही जीवन का पूर्ण सत्य है। इसे उन्होंने अपने उपन्यासों में भी स्पष्ट किया है।
इसी पूर्ण सत्यता की व्याख्या द्विवेदी जी कुटज के माध्यम से करते हैं, जिसमें भावात्मकता और प्रवाहमयता भी है। इसके वर्णन द्वारा उन्होंने दूसरों के सामने दया की भीख मांगना, भयभीत रहना, कोरे उपदेश देखना, दूसरों की खुशामद करना, स्वार्थ के लिए अंधविश्वासों का सहारा ना लेना आदि सत्यों को उद्घाटित किया है, जिन्होंने साधारण मानव को कमज़ोर और लाचार बना दिया है। वह कहना चाहते हैं कि कुटज की तरह किसी बात की परवाह ना कर जीना ही जीवन का उद्देश्य होना चाहिए। जो व्यक्ति सुख दुख किसी भी स्थिति में हार नहीं मानता, वह लक्ष्य को पाता है। द्विवेदी जी कुटज की दलित द्राक्षा की तरह निचोड़ने के द्वारा व्याख्या करते हैं तथा अप्रत्यक्ष रूप से कहते हैं कि स्वार्थ के लिए जीना सत्य नहीं है, क्योंकि स्वार्थ इंसान को कमज़ोर बना देता है और निंदनीय कर्मों की ओर प्रवृत्त करता है। कुटज सबसे अलग होकर अपराजय होकर जीता है और सबके लिए जीता है। इसी प्रकार मनुष्य को भी सुख दुख प्रिय अप्रिय के भेद से ऊपर उठकर जीना चाहिए, तभी वह अपराजय रह पाएगा। द्विवेदी जी कुटज की तीन विशेषताएं बताते हैं: अकुतोभयावृत्ति, अपराजित स्वभाव, अविचल जीवन दृष्टि। द्विवेदी जी कुटज को मिथ्याचारों से मुक्त करते हैं। इस निबंध में उन्होंने अपनी मान्यताओं को व्यक्त किया है। वह मानते हैं कि व्यक्ति किसी प्रकार का उपकार अपकार नहीं कर सकता। मनुष्य ईश्वर की इच्छा के अनुसार जीता है। मनुष्य के द्वारा ना किसी को सुख पहुंचाया जा सकता है और ना दुख। वह कहते हैं कि जितना मन वश में है वही सुखी है और जिसका मन वश में नहीं है वह दुखी है। ऐसा व्यक्ति स्वार्थ के कारण धोखा देता है। कुटज इन सबसे मुक्त है। कुटज अपराजय, वैरागी, समष्टि के कल्याण का प्रतीक है। द्विवेदी जी ने कुटज के द्वारा भारतीय चिंतन धारा के अनुरूप मन को वश में करने और निस्वार्थ होकर जीने की प्रेरणा दी है।
फ्रेंड्स, हमारा आज का टॉपिक यहीं ख़त्म होता है, जिसमें हमने जाना kutaj nibandh की अंतर्वस्तु के बारे में। हमारा आज का टॉपिक आपको पसंद आया हो तो हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। Thank you for watching.